हेलो फ्रेंड्स, तो हम कर रहे थे सब्जेक्ट English की file EPC-1 subject code E702, जिसको हमने टू पार्ट में डिवाइड किया है, जैसे कि हमने हिंदी को किया था। तो कल पार्ट वन हो चुका था, आज है आपका पार्ट टू। देख लेते हैं कि हमने क्या कर लिया था। तो हमने कंजक्शन तक कर लिया था, मींस इलेवन टॉपिक पूरे हो, हो गए थे। आगे हैं आपकी इंटरजेक्शन से और स्टोरी राइटिंग तक, ठीक है। इलेवन टॉपिक और रह जाते हैं, तो शुरू करते हैं हम बिना किसी देरी के। अच्छा चलिए एक और बात कि Telegram से आप पीडीएफ डाउनलोड कर ही सकते हैं, आपको पता है, नहीं पता है तो भी आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाता है, ठीक है। और इसके अलावा और कोई भी आपका सजेशन है, कोई भी आपकी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ओके। तो हमने यहाँ कंजक्शन कंप्लीट किया था, काइंड ऑफ कंजक्शन। इसके बाद आ जाता है आपका interjection. An interjection is a word that expresses a sudden outburst of strong feeling or emotion. Interjection क्या है? आप एकदम से जब कभी अपनी फीलिंग और इमोशन को एक्सप्रेस करते हैं तो हम इंटरजेक्शन वर्ड्स का यूज़ करते हैं, जैसे अलास, हुर्रे, हुश, ठीक है। आगे आते हैं तो आगे है word formation, use of prefix and suffix. Prefix वो वर्ड्स, लेटर्स जो वर्ड के आगे लगते हैं, और सफिक्स वो लेटर्स, ग्रुप ऑफ लेटर्स जो वर्ड के पीछे लगते हैं। जैसे पॉसिबल के साथ I am जोड़ते हैं हो जाता है इम्पॉसिबल, अपीयर के साथ डी आई एस जोड़ते हैं हो जाता है डिसअपियर, कंफर्टेबल के साथ यू एन जोड़ेंगे तो हो जाता है अनकंफर्टेबल। आगे सफिक्स है तो चाइल्ड के साथ हुड एस जब डबल ओ डी जोड़ते हैं हो जाता है चाइल्डहुड। ऐसे फ्रेंड के साथ शिप जोड़ेंगे हो जाता है फ्रेंडशिप। पनिश के साथ मेंट पनिशमेंट, पावर के साथ फुल तो पावरफुल, ठीक है। आगे by making a compound word, मतलब क्या है, दो वर्ड्स को जोड़कर। ऊपर तो सिर्फ ग्रुप ऑफ लेटर्स था, ये हुड, शिप, फुल, ये कोई फुल वर्ड्स नहीं है जिनका कोई मीनिंग हो। ये जब किसी वर्ड के साथ जुड़ते हैं तो मीनिंग उसका अलग बना देते हैं। लेकिन कंपाउंड वर्ड क्या होगा, जब दो मीनिंगफुल वर्ड्स को हम ऐड करते हैं तो एक अनदर तीसरा वर्ड, वर्ड बनेगा जिसका उन दोनों से हट के मीनिंग होता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखें, जैसे कि ये दिया है हाउस होल्ड का, house plus hold household, under plus ground underground, luke luke plus warm lukewarm. आगे चलें, method of formation of word. Word कैसे कैसे बनते हैं, देखिए एडजेक्टिव से नाउन बनता है, जैसे ट्रू का हो गया ट्रुथ, नाउन टू एडजेक्टिव बनता है, ब्यूटी का ब्यूटीफुल, वर्ब टू नाउन होता है, अट्रैक्ट का अट्रैक्शन हो गया, नाउन से वर्ब बन जाता है, ब्यूटी से ब्यूटीफाई हो गया, ठीक है। आगे है एडजेक्टिव टू वर्ब, स्वीट से स्वीटन हो गया, और एडजेक्टिव टू एडवर्ब भी होता है, जैसे स्लो से स्लोली हो गया, ठीक है।
तो आप इसके अलावा जो भी वर्ड्स चाहें वो यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है कि आप डिट्टो करेंगे सेम करेंगे। ये तो आपको एक पैटर्न मिल रहा है कि आप कैसे वर्क कर सकते हैं। तो सेम करना चाहें सेम कर लीजिए, चेंज करना चाहें चेंज कर लीजिए। हाँ, ये है punctuation. The marks और signs which helps in proper writing and pronunciation marks. Example capital letter, full stop, commas, E T C. देखिए वो मार्क या साइंस जो आपको प्रॉपर राइटिंग करने के लिए या प्रोनाउंसिएशन करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि अगर कहीं कॉमा लगा है तो आपको पता चल जाएगा कि आपको वहाँ हल्का सा पॉज लेना है। जैसे कैपिटल लेटर, फुल स्टॉप, अगर पॉज नहीं लेना है तो हम कैसे पढ़ते जाएंगे, जैसे हमने डेफिनेशन पढ़ी, the marks और signs which helps in proper writing and pronunciation marks. ठीक है, तो ये हमको क्या देते हैं, पॉज देते हैं या हमें कहाँ कितना रुकना है इसके बारे में दिखाते हैं। जैसे कि कैपिटल लेटर हो गया, काइंड्स ऑफ पंक्चुएशन दिया है तो कैपिटल लेटर हो गया, आगे है फुल स्टॉप, उसके बाद आ जाता है कॉमा, ठीक है, आगे है आपका क्वेश्चन मार्क, फिर है इन्वर्टेड कॉमा, फिर है अपॉस्ट्रोफी, इसके बाद है साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन। ठीक है, आगे चलें तो आगे हैं आपके टेंस। टेंस क्या है, वही आपके प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। तो जो कुछ भी हो रहा होता है वो हम टेंस के अकॉर्डिंग शो करते हैं, जिस टाइम में भी हो रहा हो। जैसे कि प्रेजेंट होता है, अभी करंटली जो हो रहा है वो प्रेजेंट है, जो हो चुका है वो पास्ट है, और जो होने वाला है वो फ्यूचर है, जो अभी तक मतलब नहीं हुआ। यहाँ भी इसको एक्सप्लोर किया गया है और अच्छे से सबसे पहले प्रेजेंट टेंस को बताया है, फोर टाइप्स होते हैं, हर एक का रूल लिखा हुआ है। आपको जो सेंटेंस टेंस स्ट्रक्चर है वो साथ के साथ दिया है, साथ के साथ इसके एग्जाम्पल भी दिए हैं। जैसे इसके फोर टाइप्स हो गए, प्रेजेंट इंडेफिनिट रूल दिया है, पहला अफर्मेटिव का, फिर नेगेटिव का और फिर इंटरोगेटिव का। इसके आगे इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझा दिया, अफर्मेटिव, नेगेटिव और दोनों इंटरोगेटिव टाइप्स, येस नो वाले भी और डब्ल्यू एच फैमिली वाले भी। इसके बाद प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस आता है, सेम प्रोसेस रहने वाला है, अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव, उनका स्ट्रक्चर आ जाएगा और एग्जाम्पल आ जाएंगे। नेक्स्ट प्रेजेंट परफेक्ट टेंस आ जाता है, सेम स्ट्रक्चर रहेगा, अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटरोगेटिव के स्ट्रक्चर और इनके एग्जाम्पल। इसके आगे आता है आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, इसका भी सेम मेथड रहेगा। ठीक है, आगे चलें तो आता है आपका पास्ट टेंस। पास्ट टेंस भी फोर टाइप्स के होते हैं, पास्ट इंडेफिनिट, ये इसका स्ट्रक्चर और एग्जाम्पल हो गया।
पास्ट कंटिन्यूस स्ट्रक्चर और एग्जाम्पल है। आगे है पास्ट परफेक्ट टेंस और इसके बाद आ जाता है आपका पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। यहाँ इसके एग्जाम्पल आ गई। नेक्स्ट है आपका फ्यूचर टेंस। ये भी फोर टाइप्स के होते हैं, future indefinite, future continuous, future perfect और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। यहाँ आपके टेंस टेंस कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। अच्छा, मुझे बताइएगा अगर आपको टेंस में कोई कन्फ्यूज़न है या आपके छोटे भाई बहन हैं उनको कोई कन्फ्यूज़न है, अगर उसके ऊपर आपको कोई वीडियो चाहिए तो मैं उसको भी ज़रूर बनाऊंगी अगर आप चाहते हैं तो, ठीक है। सिनोनिम्स, सिनोनिम्स क्या है? जो सेम मीनिंग दें हमको वो सिनोनिम्स होते हैं। तो इधर वर्ड्स हैं और आपके सिनोनिम्स दिए हैं, जैसे बैड को हम ऑफुल भी कह देते हैं, गुड को फाइन भी कह देते हैं, इजी को सिंपल कह देते हैं, बिग को लार्ज कह देते हैं, ठीक है, फास्ट को क्विक भी कह देते हैं। आगे एंटोनियम्स जो अपोजिट मीनिंग देते हैं, मतलब उल्टा हमें मीनिंग मिलता है, जैसे ट्रू का फॉल्स, रिच का पुअर, एक्टिव का लेजी, फास्ट का स्लो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे आता है आपका एप्लीकेशन। एप्लीकेशन क्या है? एक फॉर्मल रिटन रिक्वेस्ट है किसी जॉब के लिए या स्कूल, क्लब, ऑर्गेनाइजेशन में हम जो देते हैं। ओके, दो चीज़ें होती हैं एप्लीकेशन और लेटर। लेटर तो हम नॉर्मली अपने फैमिली में भी दे सकते हैं, किसी को हमें कुछ बताना है तो हमने लेटर लिख दिया। लेकिन एप्लीकेशन क्या होता है कि जैसे कोई जो ऑर्गेनाइजेशन होती है, पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट होता है एक तरीके से, ठीक है, या कोई ऑफिस होता है, वहीं एप्लीकेशन दी जाती है। तो यहाँ आपकी लीव एप्लीकेशन दिया है स्कूल के लिए, आप जो एप्लीकेशन लिखना चाहें, जिसके लिए लिखना चाहें वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई आपकी एप्लीकेशन। आगे है लेटर राइटिंग। ये आपका आ गया लेटर, है ना, जो आप हैंड रिटन भी हो सकता है, प्रिंटेड भी हो सकता है। लेटर की टू टाइप्स हैं, इनफॉर्मल और फॉर्मल। इनफॉर्मल जो हम किसी भी फ्रेंड को, रिलेटिव को देते हैं, ठीक है। और फॉर्मल लेटर्स होते हैं जब वो हम किसी ऑफिशियल, मतलब कह सकते हैं सीधा सीधा ऑफिशियल लेटर, किसी ऑफिस ऑफिस में भेज रहे हों, किसी इंस्टीट्यूट में भेज रहे हों, वहाँ फॉर्मल लेटर्स भेजे जाते हैं।
तो आप ये छोटा सा लेटर है किसके लिए? Your father is out of station, write a letter to him saying that your mother is ill and he should come back immediately. तो ये आपका है इनफॉर्मल लेटर, ठीक है। ये, ये जो फॉर्मल लेटर आपने लिखा उसका स्ट्रक्चर है जो आप ब्लैंक पेज पे इस लाइन वाले पेज के सामने बनाते हैं, बाद में नहीं, उसके सामने बनाना है। मैंने बाद में इसलिए दिया है ताकि आप अच्छे से समझ में आ जाए आपको कि किसके लिए दिया है। तो ये फॉर्मल लेटर के सामने ब्लैंक पेज पे आप बनाएँगे, फॉर्मेट आपको नज़र आ रहा है, है ना, एड्रेस, डेट, इधर जहाँ भेज रहे हैं उनका एड्रेस, नेम, मतलब उनको जैसे भी आप, अ, संबोधित करते हैं, है ना, डियर लगा के जो भी आपके फादर हैं, फ्रेंड हैं, वो लिखेंगे। फिर पैराग्राफ आ जाएगा आपका और लास्ट में आपका कंक्लूजन हो जाएगा, जो लास्ट में लिखना है आपको वो आ जाएगा। फिर आपकी ऐसे राइटिंग, ऐसे राइटिंग सबको पता है ऐसे क्या होता है, निबंध, किसी भी चीज़ को हम, अ, लॉन्ग फॉर्म में जब लिखते हैं एक्सप्लेन करते हुए। आगे आ जाए आपका मेथड ऑफ इजी राइटिंग।
ये मेथड आ गया ऐसे राइटिंग का, name and title, situation, main qualities, किस तरीके से आप ऐसे राइटिंग करेंगे, है ना, रीजंस एंड इम्पैक्ट। अब इसके साथ ही इसके सामने आगे आ जाता है आपका स्टोरी राइटिंग। स्टोरी आपको पता ही है, ठीक है। आगे आ जाता है आपकी ये स्टोरी का बता दिया कि डेफिनेशन टाइप हो गया ऊपर छोटा सा। फिर है the lion and the cow की स्टोरी लिखी है। आप जो भी चाहें छोटी सी स्टोरी लिख सकते हैं जो एक पेज पे ही आ जाए, क्योंकि आपको तो सिर्फ शो करना है कि आपने स्टोरी लिखी है, कोई भी लिखें। और लास्ट में आ गया मोरल ऑफ द स्टोरी। फिर इसके सामने जो ब्लैंक पेज पे ब्लैंक पेज है वहाँ पे आप ये फॉर्मेट बना सकते हैं स्टोरी का, बिगनिंग, कैरेक्टर इंट्रोडक्शन, फिर प्लॉट, और उसके बाद है क्लाइमेक्स एंड कंक्लूजन। ओके, तो गाइज ये आपका, अ, पूरा हो चुका है वीडियो। पीडीएफ आपको पूरा मिल जाएगा Telegram पर। इसके अलावा कोई भी आपको क्वेरी है तो आप पूछ लीजिएगा। और तो stay healthy, stay happy, thanks for watching.